Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट कर रहे हैं, this is the new session for the tricks and short shortcuts for three D geometry. तो अभी हम थ्री डी GEOMETRY के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें कि हम जानते हैं कि थ्री डी GEOMETRY कई सारे चैप्टर से मिल करके बना हुआ है। अगर मैं आपको थ्री डी GEOMETRY के कुछ चैप्टर्स के बारे में बताऊं तो वो चैप्टर्स आप रिकॉल कर लीजिए। इसमें यहाँ पर स्ट्रेट लाइन हुआ करता है, इसमें प्लेन हुआ करता है, उसमें स्फीयर हुआ करता है। ओके, सो कई सारे चैप्टर्स हुआ करते हैं। यहाँ ये चैप्टर उन लोगों के लिए ऑलरेडी, ये जो लेक्चर मैं बना रहा हूँ, जो ऑलरेडी इन चैप्टर को काफ़ी अच्छे से पढ़ चुके हैं और अंडरस्टैंडिंग अच्छी खासी डेवलप है। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्लास को। हम मोटिव लेके चलते हैं कि यहाँ पे हम important short trick and shortcut discuss करेंगे। यस, सो हम जानते हैं कि इक्वेशन ऑफ प्लेन की हम बात करते हैं, इक्वेशन ऑफ प्लेन। ओके, तो जनरल इक्वेशन ऑफ प्लेन हमारे पास क्या होती है, A X plus B Y plus C Z plus D equals to zero. ये हमारे पास प्लेन की इक्वेशन हुआ करती है, ठीक है। आ, अब देखिए, अगर हम यहाँ इसको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखते हैं, इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखते हैं तो देखिए प्लेन की इक्वेशन क्या हो जाएगी, A X plus B Y plus C Z equals to minus D. Okay, so x upon कितना हो जाएगा, ए यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा, ए एक्स अपॉन हो जाएगा D plus B Y upon D plus C Z upon D equals to one. आप कहेंगे माइनस लगा दीजिए, बिल्कुल मैंने माइनस लगा दिया है। अब आप देखिए यहाँ पे अगर आप x अपॉन में इसको लिख सकते हैं minus D by A plus Y upon minus D by B plus Z upon minus D by C equals to कितना वन। अब देखिए इसको इम्पॉर्टेंट है, ये चीज़ नोट कर लीजिए, इससे हमारी कुछ नए चीज़ें बनने वाले हैं। तो सबसे पहले इस ये आपने किया क्या है, ये अपने इक्वेशन ऑफ द प्लेन को इंटरसेप्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है। तो ये था इंटरसेप्ट फॉर्म में कन्वर्ट करने का तरीका। माइनस डी अपॉन ए क्या है, एक्स इंटरसेप्ट है, ये आपका वाई इंटरसेप्ट है, ये जेड इंटरसेप्ट है। तो इस इक्वेशन को मैं ले चलता हूँ बिकॉज इससे ही हमें जो चीज़ें डेवलप करनी है वो इसी से डेवलप करनी है, ठीक है। चलिए, तो ये मैं लेकर के आ गया हूँ। अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए अब ट्रिक को हम कैसे आगे बढ़ाते हैं। अगर आपके पास कंडीशन आ रही है if a parallel if a plane parallel to x axis, देखिए अगर कोई plane parallel to x axis है, जैसे ये देखिए प्लेन एक्स एक्सेस के पैरेलल चल रहा है, तो अगर एक्स एक्सेस के पैरेलल चलेगा तो एक्स एक्सेस में इसका काटा गया इंटरसेप्ट कितना होगा, इन्फानाइट होगा। मीन्स ये नीचे कितना आ जाएगा, इन्फानाइट आ जाएगा। तो ये टर्म बिल्कुल एलिमिनेट हो जाएगा और आपके पास केवल किसकी टर्म बचेगी, वाई के नीचे बचेगा minus D upon B and Z के नीचे कितना बचेगा, माइनस का D upon C equals to one. इसको तो रीअरेंज करिए तो ये कितना हो जाएगा, B Y plus C Z equals to कितना हो जाएगा, यहाँ से डी हो जाएगा ये क्वेश्चन में, है ना, इक्वल्स टू वन हो गया। और यदि यहाँ से B Y plus G plus C Z minus D equal to minus D. So इसको मैं लिख सकता हूँ B Y plus C Z and plus का डी इक्वल टू ज़ीरो। तो हमें एक आइडिया लग चुका है हमारी शॉर्ट ट्रिक का। तो अगर आपका प्लेन एक्स एक्सेस के पैरेलल है तो एक्स नहीं होगा, अगर वाई एक्सेस के पैरेलल है तो वाई नहीं होगा, और जेड एक्सेस के पैरेलल है तो जेड नहीं होगा। इसका मतलब हम क्या बना सकते हैं, if a plane, if a plane A X plus B Y plus C Z plus D is equals to zero is parallel to, अगर आपसे बोला जाए अगर पैरेलल टू किसके है, एक्स एक्सिस के है, तो इक्वेशन क्या बनेगी, इक्वेशन बनेगी B Y plus C Z plus D equal to zero. अगर मैं यही कह दूं कि this plane is parallel to Y axis, तो इक्वेशन क्या बनेगी आपके पास, वाई वाला चीज़ गायब कर दो, A x plus C Z plus D equal to zero, and if it is parallel to Z axis then it will become B Y plus A X भी होगा, जेड नहीं होगा, प्लस डी इक्वल टू कितना, जीरो। मतलब ये दोनों रहेंगे, लास्ट वाला हट जाएगा। तो ये हो गया आपके पास में प्लेन, पैरेलल प्लेन की इक्वेशन मैंने बता दी। तो मतलब X axis, Y axis, Z axis, जिनको हम कोऑर्डिनेट्स एक्सेस भी बोलते हैं, अगर कोऑर्डिनेट एक्सेस के पैरेलल जो प्लेन्स हुआ करते हैं वो इनकी इक्वेशंस मैंने आपको बता दी। Then इसके बाद मैं इमेज की पॉइंट बता देता हूँ, इमेज है ना, इमेज बताता हूँ, इमेज के कोऑर्डिनेट्स क्या हुआ करते हैं। तो इमेज के कोऑर्डिनेट जो हैं, अगर आपको किसी प्लेन के रिस्पेक्ट में निकालने हैं, प्लेन के रिस्पेक्ट में अगर आपके पास कोई प्लेन दिया गया है, ओके, प्लेन का इक्वेशन है ए एक्स कैपिटल, चलो स्मॉल ही रहने दो, बट कैपिटल ले लो नहीं तो लाइन प्रॉब्लम करेगी। A x plus B Y plus C Z plus D equal to zero आपके पास प्लेन है, and you having the point X one Y one Z one, and आपको इसकी इमेज निकालनी है, तो इमेज समवॉट यहाँ पे आपको मिलेगी। ओके, तो इसके इमेज निकालने का तरीका क्या होगा, X minus X one upon A equal to Y minus Y one upon A, कौन सा रहेगा, capital A, Y minus Y one upon B equal to Z minus Z one upon capital C equals to negative two times. क्या पुट करना है, एक्स की जगह पे एक्स वन, वाई की जगह पे वाई वन और जेड की जगह पे जेड सी जेड वन और plus D whole divided by A square plus B square plus C square. इसको सिंप्लीफाई करिए, एक्स वाई जेड की वैल्यूज़ निकाल लीजिए, वही आपकी क्या मिलेगी, इमेज मिलेगी। ओके, वही आपकी क्या मिलेगी, इमेज मिलेगी। मैंने यहाँ काफ़ी फास्ट बताया बिकॉज मैंने इसके पहले के जो लेक्चर्स हैं उसमें मैंने करवा रखा। तो मेन चीज़ आपको क्या नहीं भूलना है, इमेज में यहाँ पे माइनस आता है और टू आता है, माइनस आता है और टू आता है, और नीचे स्क्वायर रूट नहीं होता, सीधे सीधे स्क्वायर हुआ करता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। ओके, इमेज के बाद जो है अगली ट्रिक का हेडिंग डालिए, अगली ट्रिक का हेडिंग लिखिए फुट ऑफ परपेंडिकुलर, ठीक है ना। So our next trick is what, our next trick is foot of perpendicular.
Foot of perpendicular. तो ये आपके पास कोई प्लेन है and you having some point in the space x one y one z one. You need to draw a perpendicular on this plane with the name ax plus by plus cz plus d equal to 0, and you want to identify the foot of this. Okay, so foot say f. So there are points, uh, foot f है और आपके पास में ये point आपको दिया है, इससे परपेंडिकुलर डालना है। So what are the foot of perpendicular? You can find the foot of perpendicular using the formula x minus x1 upon a, y minus y upon b equal to z minus z1 upon c equals to negative 2 नहीं लगाना है इस टाइम आपको, and ax1 plus by1 plus cz1 plus d upon a square plus b square plus c square. So by using this formula आप बहुत ही शानदार तरीके से जल्दी से आप जो है इसका फुट आप निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कराता हूँ मैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है। ओके, अगली ट्रिक लिखिए, ये ट्रिक ही ये कहा जाए। ओके, क्या ट्रिक कह रही है? Equation of the plane parallel to the, लिखिए equation of the plane parallel to the plane. First plane आपके सामने दिया गया कितना, a x plus b y plus c z plus d one equals to zero, and, and दूसरा जो प्लेन दिया गया आपको दिया गया कितना, इसको a one b one c one ले लो। ओके, नो नो ठीक है, a x b y c z, and दूसरा प्लेन जो इसी के पैरेलल है वो आपको कितना दिया गया है, a x plus b y plus c z plus d two equals to zero, ये है। तो इन दोनों के से इक्विडिस्टेंट प्लेन आपको निकालना है। ओके, तो इन दोनों के parallel and equidistant, the plane which is parallel to both the given plane and equidistant plane is given by a x plus b y plus c z plus d one plus d two by two equals to zero. So this is the answer and this will be the trick. This may considered as a trick, a x plus b y plus c z plus d one plus d two का half equals to zero. Very nice question, very nice concept this one is. Okay, so इस तरीके से करेंगे इसको। अगर आप पिक्चोरियली देखना चाहते हो तो मैं आपकी मदद करता हूँ। यहाँ पे देखिए, ये आपके पास फर्स्ट प्लेन है। Okay, the plane is given what, a one x plus b one y, not a one x, we have only actually parallel है तो हमको ऐसे ही लिखना पड़ेगा, a x plus b y plus c z plus d one equal to zero. And इसके पैरेलल आपका जो दूसरा प्लेन है वो क्या दिया गया है, देखिए ये दूसरा प्लेन आपको दिया गया है a x plus b y plus c z plus d two equal to zero. अब कह रहा है कि इसके पैरेलल एक तीसरा प्लेन निकालो जो कि इक्विडिस्टेंट है और पैरेलल भी है, मतलब जितनी दूरी यहाँ इसकी है उतनी दूरी इसकी है। तो इसका आंसर क्या होगा, इस प्लेन का इक्वेशन होगा a x plus b y plus c z plus d one plus d two divide by two equals to zero. This will be the answer, a x plus b y plus c z plus d one plus d two whole divided by two equals to zero. Okay, done. Yes, Now sphere, सो कुछ टॉपिक स्फीयर के पहले ले लिए जाएं कि बाद में ले लिए जाएं? चलिए बाद में लेते हैं स्फीयर के टॉपिक्स, पहले मैं आपको लाइन और उसके टॉपिक्स पढ़ा देता हूँ। सो, अगर आपके पास में एक पॉइंट एक पॉइंट है, this is x one y one z one, और आपके पास में एक लाइन है, ये दी गई है लाइन, ओके, ये आपके पास में एक लाइन दी गई है, yes this one is the line having equation x1 x minus x1 upon L equal to y minus y1 upon m equal to z minus z1 upon n। ये आपके पास में लाइन है। आपको क्या चाहिए? आपको डिस्टेंस चाहिए है इसकी इस लाइन से। तो एक लाइन के लिए डिस्टेंस के लिए एक शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपके पास एक पॉइंट दिया गया है और आपके पास एक लाइन दी गई है, so you can find the distance. आप इस फॉर्मूले का यूज़ करके डिस्टेंस निकाल सकते हैं। तो CONCEPT क्या लिखिए, distance of a point from a line. Okay, in three D, three D में आपके पास में कोई लाइन है और एक आपके पास में पॉइंट है, आप उसको डिस्टेंस निकालना चाहते हैं, then in what way you can find the distance, let's see. आपको फॉर्मूला याद रखना है, अंडर रूट सबसे पहले लगेगा and summation x one minus x two का whole square, all pairs are possible pair, plus sigma L bracket में x one minus x two का होल स्क्वायर। यस, यहाँ पे सिग्मा होल स्क्वायर, यस है, ये आपको करना है। चलिए ओके, इसको मैं डिटेल करके बता देता हूँ आपको कैसे करना पड़ेगा। सो, इसको कैसे लिखूंगा, sigma x one minus x two square, मतलब आपके पास तीन पेयर बनेंगे, x one minus x two का square plus y one minus y two का square plus z one minus z two का स्क्वायर। एक पेयर तो ये बन गया। Then इसके बाद देखिए आपके पास एल है, एल से स्टार्टिंग कर रहा है यहाँ पे, है ना, और x one minus x two square के साथ सिग्मा दे रखा है। तो और ये देखो ध्यान से, ये होल स्क्वायर है, मतलब पहले हमको अंदर सारे पॉसिबल पेयर बनाने पड़ेंगे। So L multiply by x one minus x two, then उसके बाद में इसका कंप्लीट होल स्क्वायर हम लोग को लास्ट में लाना है, ठीक है ना। तो L multiply by x one minus x two plus M multiply by y one minus y two and plus N multiply by z one minus z two complete का क्या होल स्क्वायर। तो ये इसका आंसर बनेगा, ठीक है ना। तो आपको याद क्या रखना है, अगर आपको ये इजी तरीके से करना है तो आप इसको याद कर लें। तो एक बार मैं फिर से फार्मूला लिख देता हूँ। आपके पास कोई लाइन है या आपके पास में, सॉरी गलत बन गया, इसको मिटा देता हूँ मैं। हाँ, ये आपके पास में कोई लाइन है, आप इसमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस गिरा रहे हैं with the point x one y one z one, okay. और आपके पास दूसरी जो लाइन दी गई है वो आपको बताइए कि है ना क्या होगी, x minus x one upon a y minus y one upon a. तो इसको यदि आप लिखना चाहो तो x minus x two upon a equal to y minus y two upon b equal to z minus z two upon c आपके पास में है। ओके सॉरी, यहाँ पे एल एम एन है, एल ये है एम आपका, और ये है आपका एन, डन। ओके, अगर आपको पर, आपको को इसमें चाहिए क्या, डिस्टेंस चाहिए, distance d, so d is equals to, बस एक बड़ा सा रूट लगाइए एंड सिग्मा यहाँ पर सारे x one minus x two के पेयर बना लीजिए, तो x one minus x two का होल स्क्वायर, मतलब आपको क्या करना है कि जितने भी पेयर्स हैं सबको ऐड करते जाना है, प्लस सिग्मा ब्रैकेट में एल बाहर और x one minus x two का होल स्क्वायर, ये आपको सॉल्व करना है, ठीक है ना, L x one minus x two का होल स्क्वायर। तो इसको कैसे लिखेंगे, इसको हम एक बार फिर से मैं आपके लिए लिख देता हूँ कि x one minus x two का square plus y one minus y two का square plus z one minus z two का स्क्वायर प्लस, इसको ऐसे लिखिए एल ब्रैकेट में x one minus x two plus M bracket में y one minus y two plus N bracket में z one minus z two complete का होल स्क्वायर कर दीजिए। इस तरीके से आपका ये जो है you can find the distance of a point from a plane, exactly distance of a point from a plane. Okay, so moving to the next concept is for the equation of the plane bisecting the angle containing origin. Yes, trick बनाइए, uh, for the equation of a plane, for equation of a plane bisecting the, bisecting the angle containing origin, ठीक है ना। तो भाई आपको क्या बनाना है, आपको बनाना है कि इक्वेशन ऑफ द प्लेन बनाना है आपको जो बाइसेक्ट करता है, bisecting the angle, bisecting the angle containing origin, मतलब कि जो, जो एस एंगल जो है, जो अपने अंदर एंगल जो है ओरिजिन रखता है, जो एंगल अपने अंदर क्या है ओरिजिन। जैसे देखिए ये आपके पास प्लेन नंबर वन है, ये आपके पास प्लेन नंबर टू है, ये इन दोनों का है और आपके पास ये बाइसेक्टर है और ये ओरिजिन बैठा हुआ है यहाँ पे कहीं पर। तो ओरिजिन को रखने वाला बाइसेक्टर, ठीक है ना, ये ओरिजिन इस तरफ है, तो ओरिजिन की साइड का जो बाइसेक्टर जाएगा वो क्या होगा, जिस तरफ ओरिजिन है, क्योंकि आपको पता है कि प्लेन जब काटते हैं तो दो पेयर ऑफ बाइसेक्टर निकलते हैं। अब इसमें ओरिजिन के लिए क्या लगेगी ट्रिक, ओके सो तो पहली चीज़ ये है कि आप ये जो ट्रिक लगानी है कि <clears throat> ये जो ट्रिक लगानी है किसको कैसे लगाएंगे, देखिए आपके पास में, आपके पास में पहला प्लेन आएगा A one X plus B one Y plus C one Z plus D one upon under root A one square plus B one square plus C one square equals to plus का साइन यूज़ कीजिए, okay, and then A two X plus B two Y plus C two Z plus D two whole divided by under root A two square plus B two square plus C two square exactly. तो ये जो CONCEPT है इसका यूज़ करके जो है आप ना उस बाइसेक्टर को निकाल सकते हैं जो एंगल जो क्या कंटेन करता है, ओरिजिन कंटेन करता है। याद रखिएगा यहाँ पे प्लस साइन आप यूज़ करेंगे। So this is the equation of the plane, okay, इस equation of the plane bisecting the angle, bisecting the angle containing origin, ठीक ना। तो ये उस प्लेन का इक्वेशन है जो बाइसेक्ट करता है, बाइसेक्ट करता है उन प्लेन्स को जो कि ओरिजिन कंटेन करते हैं, ओके, उन प्लेन्स को, उन प्लेन्स के एंगल को बाइसेक्ट करता है जो क्या कंटेन करते हैं, ओरिजिन। तो अगर ओरिजिन कंटेन करने वाला आपके पास क्वेश्चन आ जाए कि उस बाइसेक्टर को निकालो जो उन प्लेन्स को बाइसेक्ट करेगा कि जो ओरिजिन कंटेन करते हैं, तो यही आपको फॉर्मूला लगाना है, A one X plus B one Y plus C one plus D one upon under root A square A one square plus B one square plus C one square equal to plus A two X plus B two Y plus C two Z plus D two upon under root A two square plus B two square plus C two square. ये आपको यूज़ करना है। चलिए नेक्स्ट CONCEPT पे चलते हैं, concurrency of the planes. Okay, अगला टॉपिक लिखिए, कॉन्करेंसी ऑफ प्लेन। ओके, तो अगर कई सारे प्लेन है वो एक ही पॉइंट से, कई सारे नहीं, यहाँ पर हम तीन प्लेन की बात करेंगे तो थ्री प्लेन्स भी है। पहला प्लेन हमारे पास है A one X plus B one Y plus C one Z plus D one equal to zero. दूसरा प्लेन मेरे पास है A two X plus B two Y plus C two Z plus D two equal to zero. And तीसरा प्लेन है मेरे पास A three X plus B three Y plus C three Z plus D three equal to zero. And we are saying that these three planes are concurrent. Concurrent मतलब एक ही पॉइंट से अगर ये प्लेन पास हो रहे हैं देन कंडीशन क्या बनेगी, तो आप कंडीशन याद रखिए इसकी, A one B one C one, A two B two C two and A three B three C three equals to क्या होगी, जीरो होगी। तो लाइन में भी यही कंडीशन हुआ करती थी, प्लेन में भी यही कंडीशन रखी गई। याद रखिएगा कि if these planes are concurrent then A one B one C one, A two B two C two and A three B three C three equals to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, सो ये हमारी जो कंडीशन रही है ये किससे आज हमने बताई आपको, straight line and, uh, para and sorry parabola नहीं, straight line and parallel and plane के रिगार्डिंग कुछ शॉर्ट ट्रिक बताई, कुछ शॉर्टकट बताएँ। एंड बिलीव मी गाइज, आप यदि इन शॉर्ट ट्रिक एंड शॉर्टकट को कर लेते हैं तो आपका एग्जाम में बहुत सारा समय बचेगा। स्पेशली ये जो लेवल के शॉर्ट ट्रिक्स एंड शॉर्टकट पूछे जाते हैं, UP PGT, TGT, GIC, okay, and आश्रम पद्धति शिक्षा, इनके, इनमें काफ़ी सारे ये क्वेश्चंस इस तरीके के आया करते हैं जो बहुत बड़े-बड़े हुआ करते हैं और आपको बहुत शॉर्ट टाइम में इनको करना भी पड़ता है। So guys, that's it, that's it's enough from my side and so thank you so much for.